आशा करता हूँ आप सब्वाइब करेंगे दोस्तों मान कोर की बात करें दोस्तों तुनको हाली में नारी शक्ती पुरसकार दिया गया है मार्च को वुमेंस जे था दोस्तों मेरा सेपरेट लिच्चर आया है वुमेंन इंपार्मेंट पे देखा कि नहीं सरूर देखिए तुमान को और की बात करेंगे वर्ल्ड ओल्डिस्ट एथिलीट है ये इतनी बड़ी इंस्पिरेशन है जिस उमर में लोग रिटार्मेंट की तो छोड़िये खटिया पे पड़े रहते हैं विस्तर पे पड़े रहते हैं उस उमर में ये भाग रही है वर्जिश करती है वर्क आउट करती है और सारे रिकॉर्ड तोड़ रही है दोस्तों भारत का नाम रोशन कर रही है आप इनको दोड़ते हुए देखिए विश्वासी नहीं होता यह तो लिविंग सोपर ही रहे हैं समझ रहे हैं यह अगर जवानी में दोड़ती तो पक्का उलम्पिक में मेडल ले आती बट कोई बात नहीं रेटायर्मेंट के बाद जो व्रद्धो का ओलम्पिक्स होता है ठीक है जिसको वर्ड मास्टर्स चैंपेंशिप कहते हैं वहाँ पे भारत के लिए गोल्ड मेडल लेके आ रही है इनीजबुक वर्ड रिकॉर्ड मिवीन का नाम रिकमेंड किया गया है और आज हम मान कौर की बात करेंगे दोस्तो आठ मार्च याने की इसी संडे को दोस्तो पंद्रा औरतों को नारी शक्ति पुरसकार दिया और उसमें मान कौर एक थी तो हम देखेंगे इनकी लाइफ कमाल की स्टोडिय चलिए आगे बढ़ते हैं सेड अनसको रिकनेक्ट मेरा फेस्बुक पेज है सिद्धान तक नियोतरी के नाम से मेरी फेस्बुक प्रोफाइल है दोनों ही जगा प्लेचर की PDF ले सकते हैं सवाल भी पूछ सकते हैं दोस्तों जब सवाल पूछते हैं मुझे थोड़ा सा मैं कभी-कभी देर में रिपलाई करता हूं लेकिन मैं रिपलाई सबको कर देता ह ठीक है दोस्ते तीन दिन कभी-कभी लग जाते हैं एक चीज़ बोलना चाहूंगा कि मेरी प्रोफाइल पे सवाल मत पूछे क्योंकि होता क्या है कि प्रोफाइल में कभी-कभी मैं सवाल नहीं देख पाता हूं ठीक है तो अगर आप पेज पे पूछे सवाल मैं कई बार इ हैं तो दोस्तो किसी भी एक्जान की आप तैयरी कर रहे हैं हमने सब के लिए पेंडराइफ कोर्स बनाये हैं आप तो UPSCEPFO का भी पेंडराइफ कोर्स अविलिबल है तो सब पे 70% ओफ है इन नमर्स पर कॉल करिए विबसाइट विजिट करिए आपको बहुत ज़्यदा फा काफी ज़्यदा बढ़ गई है क्यों क्योंकि इन्हों ने अपना बहुत अच्छे से खयाल रख गया यह पुरानी फसल है पुराने लोग है जो शुद्ध देशी घी और पूरा जो कहते हैं कि हिल्दी डाइट लेते हैं आज कल तो एक तरीके से फूड भी करप्ट हो चु किया गया अब इन्हों ने 936 साल की अमर में अपना करियर शुरू किया बताइए नबए साल की उमर में 80 साल की उमर में 70 साल के उमर में लोग सोचते हैं कि बस अब तीर थियात्रा करनी है अब हमको कुछ नहीं चाहिए जिदिगी में भगवान के दर्शन हो जाए इन्हों ने बोला कि मुझे तीर थियात्रा नहीं करनी है मुझे दुनिया की यात्रा करनी है बारत का नाम रोशन करना है और ये द अथिलीट है वो भी World Master Championship में हिस्सा लेते थे तो एक बार क्या हुआ कि इन्हों ने अपनी माता जी से बोला यह 2009 की बात है इन्हों ने अपना करियर 2009 में शुरू किया था ठीक है तो उन्हों ने इनसे बोला अपनी माता जी से कि बेबे आप इतनी तंदुरुस्त हो इतना प्रमपिक बोला जाता है यह जो लोग रेटायर हो चुके हैं और जो बड़े फिट हैं वो इसमें पार्ट ले सकते हैं तो जब गुर्देव सिंग ने यह चीज ऑब्जर्व की ताब इन्हों ने बोला कि बेबे आप क्यों नहीं पार्ट ले रही हो ताब इन्हों ने बो ही उसके बाद तो rest is history फिर इनकी training शुरू होती है मानकोर बोलती है कि मुझे सबसे अच्छा दोड़ना लगता है और इंसान को वही करना चाहिए जो उसको बहुत पसंद है जो उसको satisfaction देता है तो फिर यह दोड़ने लगी दोस्तो रिकॉर्ड सुन लीजे चौक जाएंग 400 मीटर की दोड़ 6 मिनट 10 सेकेंड में जैवलिन थो साड़े 5 मीटर इतनी जबरदस्त अथलीट दोस्तो इतना फेट की बड़े बड़े लोग शर्मा जाए यंगस्तर शर्मा जाए आप तो आजकल तो वैसे भी कोई वर्काउट नहीं करता है ठीक है और यह मनकोर जो है व अमेरिकन मास्टर गेम और वर्ल्ड मास्टर गेम में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है 2017 में जब इन्होंने वर्ल्ड मास्टर गेम में पार्टिसिपेट किया था सौ मीटर से इन्होंने शुरुवात की ठीक है सौ मीटर दौट से इन्होंने शुरुवात की थी अकेली ही दोड़ रही थी क्योंकि और कोई था ही नहीं इतनी हिम्मत कहा कि 100 साल की उमर में 90-70 साल के उमर में कोई दोड़ जाये बहुत हिम्मत की बात ही है ना बहुत ही स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन तो अकेली ये दोड़ रही थी फील्ड पे और पूरा जो ग्राउंड था जो वहां पे लोग बैठेते हों खड़े होके तालिया बजा रहे थे ठीक है वह फुटेज अवैलेबल है दोस्तों आप देखिएगा धीमे धीमे दोड़ रही थी लेकिन कमाल का काम किया अकेली ही धोड़ी क्योंकि और किसी की हिम्मतीनी बाकिस हमने विड्रौ ही करने विड्रौ क जाता है वैसे वैसे वारी बोन डेंसिटी कम होती जाती है मानक और के साथ भी यही हुआ और अगर एक बार आपकी हड़िया कमजोर हुई तो आप फिजिकल अक्टिविटी करने में बहुत ज़्यदा दिक्कत हो कि आप देखते हैं कि जैसे जैसे इंसान बुड़ा होता ज जैसे उसको बिमारिया लगती जाती है उसकी हड्डियों में तर्थ शुरू होता जाता है बोन डेंसिटी कम होती जाती है लेकिन मानक और यह सब कंपंसेर कैसे करती है प्रॉपर डाइट लेके एक्सरसाइज करके और अब तो युनिवसिटी में जाती स्टूडेंस को बत गाउंपुरा 20 किलो मीटर में सिमढ जाता है ठीक है तो डेली 20 किलो मीटर दो और उसके बाद जिम जाती है जिम जाती है फिट रहती है फिर प्रॉपर डाइट लेती है यह ठीक है न अगर हम आत करें कि इनकी डाइट में क्या-क्या आता है तो दोस्तों सोया मिल्क लेती ह वीट, ग्रास, जूस लेती है, नट्स, लेंटेज, चपातीज, प्रोटीन दोस्तों आपको पता ही होगा कि वर्क आउट के लिए प्रोटीन बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, अगर आप वर्क आउट कर रहे हैं तो exercise से ज़्यादा ठीक है, आपको rest और जो diet है वो बहुत important होते हैं, protein और carbohydrate जिसको carbs कहते हैं, बहुत ज़्यादा important होता है, protein 1.2 gram पर kg से लेकर 1.8 gram पर kg तक चाहिए होता है, यानि कि मान लिजे कि अगर आपका 70 kg का weight है, और अगर आप body building कर रहे हैं या आपको fit रहना है, या आपको body बनानी है, muscle gain करना है, तो यह आपको 110 gram प्रोट kg के हिसाब से होता है, और यह जादा भी नहीं, protein जादा अगर आपने लिए तो बेकार जाएगा, वो waste जाएगा, जितना है उतना ही लेना है protein, समझ रहे हैं तो protein और carbohydrates बहुत ज़्यादा जरूरी होती है, मनक और अपने diet में यह दोनों चीजे रखती हैं, तब ही तो इतनी adrenaline throw, shot put, यह तीनों games में, और usually जो world masters में, जितने games होते हैं, जिस पर यह हिस्सा ले सकती है, उन सब में हिस्सा लेती हैं, और medal जीत के लाती है, 20 से जादा medal इन्होंने जीते हैं, अभी तक masters games में, जहां जहां यह गई हैं, और इतना late career शुरू किया है इन्होंने, उसके तो यह चीज है, अभी दोस्तों हाली में, 2018 में हमने देखा कि Canada में world master championship हुई, अमेरिका के master championship हुई, उससे पहले Spain में हुई थी, पोलेंड में हुई थी, सब जगा, सब जगा medal जीत किया है, पोलेंड में जो championship हुई थी दोस्तों, उसमें तो उन्होंने चारों की चारों इर और और भी athletes है, जो उनकी उमर हो गई है, लेकिन कमाल का उन्होंने काम किया है, भारत के लिए inspiration, इसमें एक फोजा संग भी आते हैं, एक निहाल गिल भी आते हैं, इन्होंने भी कमाल का काम किया है, और मन कौर्थों हैं ही, जो बहुत अच्छा कर रही है, फिर उन्हों दो पुछा गया कि रिटायर होगी, कभी नहीं रिटायर होगी, जब तक है जाँ, जब तक है साथ, तब तक दोड़ते रहेंगे, दोड़ना तो बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है, इस्पेइन में भी इन्होंने मेडल जीता जो इस्पेइन में 2018 में, जो मलागा में वर्ल्ल Master's Athletic Championship हुई थी ठीक है और अभी रामनात कोविंद जो हमारे राश्ट्रपती है रामनात कोविंद की बायग्राफी मैंने रिव्यू की है दोस्तों मेरी दो सीरीज आप जरूर देखेगा तो प्राइम इनिस्टर सीरीज और एक प्रेसिडेंट सीरीज आजाद भारत के बाद प्रामनात कोविंद ने अभी नारी शक्ति पुरिसकार दिया 2019 तो वो मनकौर को भी दिया International Women's Day 8 March को जो होता है तो 8 March को मनकौर को एवार्ड मिला ठीक है और भी औरतों को दिया गया तो यह चीज है वैसे मुदी जी ने भी इनका आशिरवाद मांगा है मनकौर को बहुत ब इंपार्मिंट के का यह जो कॉस है महिला सशक्ति करन महिलाओं के हालत दोस्तों वैसे ही बहुत खराब है वो में इंपार्मिंट पे मेरा पुरा सेप्रेट लेकर आया हूं जो क्राइम अगेस्ट वोमेंस होते हैं और उसको कैसे ठीक किया जाए फिर वो में इनकी भी बायोग्राफिय रिव्यू की थी वो भी एक कमाल का एक्जामपल है इतनी उमर में इस समय बंदूग चला रही है कमाल का निशाना लगा रही है तो अब अगला टार्गेट क्या है इनका अगला टार्गेट जो है दोस्तों 2020 में ठीक है यानि कि इसी साल जापान म वह इनका next target है और बहुत ही जबर्दस त्रिकें से ट्रेनीक कर रही है प्रॉपर तरीके से ट्रेन गीदे कर रही है ठीक है ताकि यह वहां पे भी गोल्ड मेडल जीत के आपाएं और गोल्ड मेडल तो दोस्तों गोल्ड मेडल कहीं पे भी किसी वीदेश के लिए यह तो घ झाल झाल